इस न्यूज के प्रायोजक हैं।
एजी स्पीड दर्द भगाए फुल स्पीड।
नमस्कार, आप देख रहे हैं AjayaBharat और मैं हूं आपके साथ शिप्रा। आज बात करेंगे सबसे बड़ी खबर की। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जमानत को लेकर उनके परिवार और उनके समर्थकों को अभी और इंतजार करना होगा। शुक्रवार को कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई करने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया है। आपको बता दें कि Lalu Yadav की बिगड़ती सेहत और बढ़ती उम्र का हवाला देकर कोर्ट में जमानत याचिका दायर की गई थी। Lalu Yadav की तरफ से कपिल सिब्बल ने बहस की। बहस पूरी होने के बाद कोर्ट ने इस मामले पर फैसला सुरक्षित रख लिया है।
आज झारखंड हाईकोर्ट के अंदर और बाहर काफी गहमा गहमी दिखी। दिन था Lalu Yadav की जमानत याचिका की सुनवाई का, जिसमें कपिल सिब्बल ने Lalu Yadav की तरफ से अपना पक्ष रखा। सिब्बल ने Lalu Yadav पर लगी विभिन्न धाराओं का अलग-अलग जिक्र करते हुए बताया कि लालू को जितनी धाराओं के तहत सजा हुई है उसमें से एक धारा 120 बी यानी क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है। कपिल सिब्बल ने इस दौरान लालू की खराब सेहत का भी हवाला देते हुए कहा कि उनकी उम्र 71 साल हो गई है, उन्हें कई गंभीर बीमारियां भी हैं। कपिल सिब्बल ने इस दौरान लालू को हुए एक-एक बीमारियों का नाम लेकर कोर्ट को सुनाया। इधर लालू के समर्थकों को उम्मीद थी कि शुक्रवार का दिन उनके लिए खुशखबरी लेकर आएगा और Lalu Yadav को जमानत मिल जाएगी। Lalu Yadav की जमानत के लिए पार्टी के कई नेताओं ने पूजा पाठ भी की। वहीं आरजेडी के नेता राजन तिवारी ने पटन देवी में पूजा अर्चना की और Lalu Yadav की रिहाई के लिए मन्नतें मांगी। उन्होंने कहा कि देवी के आशीर्वाद से लालू को जमानत मिलेगी और वे बाहर आकर शत्रुओं का नाश करेंगे। वहीं आरजेडी प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने कहा कि उनके बाहर आते ही पूरा माहौल लालूमय हो जाएगा और देश में महागठबंधन की सरकार बननी तय हो जाएगी।
दूसरी ओर एनडीए के नेता इस मामले पर तंज कस रहे हैं। बीजेपी प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि Lalu Yadav के समर्थक लाख भगवान से विनती कर लें, लेकिन कोर्ट न्यायिक प्रणाली के तहत ही कार्रवाई करेगी। वहीं एलजेपी के सांसद चिराग पासवान ने कहा कि Lalu Yadav जेल के बाहर रहें या अंदर रहें, क्या फर्क पड़ता है, वो रांची के रिम्स से ही महागठबंधन चला रहे हैं।
लालू प्रसाद पिछले 23 दिसंबर 2017 से जेल में थे, जहां आरजेडी मुखिया का रांची के रिम्स अस्पताल में इलाज चल रहा था, जहां उनकी तबीयत कई बार बिगड़ी। हालांकि चिकित्सकों ने कहा था कि उनका स्वास्थ्य स्थिर है। दरअसल चारा घोटाला के 3 मामलों में सजा काट रहे Lalu Yadav ने उम्र और बीमारी का हवाला देकर देवघर, चाईबासा और दुमका मामले में जमानत के लिए 11 दिसंबर को याचिका दाखिल की थी। उनके जमानत याचिका में कहा गया था कि लालू 71 वर्ष के हो गए हैं और उनको मधुमेह, ब्लड प्रेशर सहित अन्य बीमारियां हैं। इन गंभीर बीमारियों के बेहतर इलाज के लिए उन्हें जमानत की सुविधा प्रदान की जाए। इससे पूर्व अदालत में सीबीआई ने जमानत पर बहस के लिए समय की मांग की थी, जिसे पीठ ने स्वीकार कर लिया था और 4 जनवरी की तारीख निर्धारित की थी।
बहरहाल Lalu Yadav के परिवार और उनके समर्थकों को अभी Lalu Yadav के आने का और इंतजार करना होगा, लेकिन हाल के चुनाव में अगर Lalu Yadav जेल से बाहर आते हैं तो पार्टी के लिए एक टॉनिक का काम करेंगे, साथ ही उनके घर में चल रहे विवाद भी सुलझ सकते हैं। देखना दिलचस्प होगा कि कोर्ट Lalu Yadav को लेकर कौन सा फैसला सुनाती है। अभी के लिए बस इतना ही। बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए AjayaBharat।
कॉलेज में कैसे तुम्हें उठाकर मैंने प्रपोज किया था। आ, आ,
जब खुशियों की कम होने लगे स्पीड तो काम आए एजी स्पीड।
जिंदगी की कभी कम ना हो स्पीड, हमेशा साथ रखिए एजी स्पीड, दर्द भगाए फुल स्पीड।